क्लास चल रही थी बेसिक नॉलिज आप जैनिज्म जिसके अंदर बच्चों से लेकर बड़ों तक को जैन धर्म की प्रमुक्स सिद्धानतों के बारे में बताया जाता है क्योंकि महान पुन्य से ऐसे सासद धर्म अनाधी धर्म की छत्रचाया में आपने जन्म लिया है जो जितेंद्रियता पर आधारी धर्म है जिनों ने भी कर्म सत्रूओं को जीत लिया वे कहलाए जिन या जिनेंद्र भगवान और उनकी हम उपासना करते हैं इसलिए कहलाते हैं जैन जैन कहलाते हैं जैन जाती नहीं है जैन है धर्म आज जाती से जुड़ गया क्योंकि जब जातियों की संख्या जन गनना की जाती है तो उसमें आपको भी लिखना ही पड़ता है लेकिन जैन है धर्म जिसे मनुस्यक्या पस्यों ने भी स्विकार किया और अपने जीवन का उध्धार करके तिर्थंकर जैसे महान पत को भी प्राप्त कर लिया तो उस जैन्धर्म की छत्रचाया में आप और हम जी रहे हैं भगवान महावीर के शासन में इसमें अनेक बातें नमोकार महामंत्र से लेकर हम पहुंचे हैं सम्यक दर्शन तक यानि हमने बेसिक नॉलेज आप जैनिज्म के अंदर पुझ ज्यानमती माताजी के दोरा लिखित बालविकास की पुस्तकों को माध्यम बनाया है दो पुस्तके पढ़ाई जा चुकी है और तीसरी पुस्तक बालविकास की चल रही है उसमें लेशन चल रहा है सम्यक दर्शन भूले नहीं होंगे हमारे जो पढ़ने वाले लोग हैं बीच में दसलक्षन पर आ गया तो दस बारा दिन का गैप हुआ है हम लोग कल रिशव गिरी चले गए जहां एक सो आठ फुटके भगवान रिशव देव की वंदना करके अपने को क्रत क्रत्य माना और पूज गर्नी ज्यानमती माताजी के निमित्य से हमें अपनी आत्मा में सम्यक दर्शन को द्रड करने का एक माध्यम प्राप्त होता है आप लोग भी जब जाओ गए भी तो भगवान के दर्शन खूब अच्चे से आँखे खोल करके और नीचे से उपर तक एक बार भगवान की पूरे अ हाग बंद करके हाग जोड़कर भगवान से जोज चाहे सो मांग लेना समझे प्रतिक कहा हो हाँ जो चाहे सो मांगो और देखना एक महीने से लेके दो महीने के अंदर अंदर वो सब की इच्छा परिपूर्ण हो जाती है तो ऐसे भगवान के लिए सम्यक दर्शन की बात ज आत्मा में सम्यक दर्शन की प्राप्ति करेंगे अब कहोगे सम्यक दर्शन क्या है सम्यक माने अच्छा और दर्शन माने देखना अच्छी तरह से देखना तो एक तो आँखों से देखते हैं और एक आत्मा की भी द्रश्टी होती है जिससे अपने विश्वास को अपने श सच्चे देवसास्र गुरु पर स्टrim करक coherent अपनी आत्मा की द्रष्टी को समीचीन सम्यक अच्छी बनाई जाती है बस इसी का नाम है सम्यकदसर। समझ व्याया इसी का नाम है सम्यकदसर। को हवा नहीं है सम्यकदसर। कि कोई वैजार में मिल रहा है या किताबों के अंदर मिल रहा है, नहीं, बस इतना है कि जब इनको समझना है, समझ जाते हैं, तो हम अच्छे से देवसाथ गुरु पर शद्धान करते हैं, और पता नहीं कौन से गुरु की क्या एक वानी, एक उनका वाग की भी आत्मा के अंदर बैट जाता है, उस पर सहारा मिल जाता है ऐसे इन गुर्वों की वानी से हमें संसार समुध में डूपते हुए को तिनकी का सहारा मिल जाता है और सम्मेक दर्शन मजबूत हो जाता है तो फिर बार बार संसार में परिब्रमन नहीं करना पड़ता है जितने दिन करते हैं उतने दिन अच्छी अच्छ अंधारन कर लिया, अनुब्रत ले लिये, पापों का त्याग कर दिया, फिर वो नरक में नहीं गए, फिर वो पसु नहीं बने, उसके बाद तो या देव बने या मनुस्य बने, या देव बने या मनुस्य बने, उसके बाद सबसे अंतिम भवका उनको मनुस्य भव ही आमनाओ